एक लड़का आर्यन हॉस्पिटल के मेन गेट से बाहर निकला। ये लड़का अठारह साल का है, जल्दी ही उन्नीस साल का होने वाला है। वो देखने में पतला दुबला और लंबा था। हालाँकि उसके लंबे बाल थे, जीन्स का रंग पूरा उड़ गया था, शर्ट पर भी झुर्रियाँ पार हो गई है। उसके जूते भी एकदम फटे पुराने हो गए। जब वह अस्पताल से बाहर आया तब आर्यन ने अस्पताल से बाहर आकर गहरी सांस ली। लगभग पूरे एक महीने से वो अस्पताल में था। उसको ये महीना अपनी पूरी ज़िंदगी से ज़्यादा बड़ा लग रहा था। इस लड़के का नाम आर्यन था, जो खगड़िया ज़िले के गोगरी गाँव में रहता था। एक महीने पहले उसका एक एक्सीडेंट हो गया था एक आदमी को बचाने की वजह से। और सबसे निराशाजनक ये है कि उसने जिस आदमी को बचाया था, वो बिना कुछ कहे वहाँ से गायब हो गया था। और फिर वहाँ के कुछ लोगों ने आर्यन को हॉस्पिटल में एडमिट करवाया। आर्यन अमीर इंसान नहीं था। जब वो पाँच साल का था, तब उसने अपनी माँ को खो दिया था और उसके पिता ने भी पाँच साल पहले बीमारी की वजह से दम तोड़ दिया था और उसके पास ज़्यादा पैसे भी नहीं थे। पिछले साल जब उसने स्कूल खत्म किया, तब उसने गाँव के छोटे मोटे काम करके बीस हज़ार जमा किए और वो भी अस्पताल की फ़ीस में खर्च हो गया। हालाँकि इन सब के बीच आर्यन के लिए कुछ खुशी की बात यह रही कि जब वो घायल था, तब उसकी कुछ खून की बूंदें जाकर उसकी रिंग पर गिर गई या उसकी वजह से उसे कुछ गर्माहट का एहसास हुआ, जिसकी वजह से उसके दिमाग में बहुत सी चीज़ें अचानक आने लगीं, जिसकी वजह से उसका सर दर्द भी होने लगा। आर्यन को ये रिंग उसके दादा ने दी थी और बोला था, चाहे कुछ भी हो जाए, इस रिंग को कभी अपने से अलग मत करना। जब तुम्हें सबसे ज़्यादा ज़रूरत होगी, तब ये रिंग तुम्हें हर मुश्किल से बाहर निकालेगी। हालाँकि तब आर्यन को अपने दादा की बातों पर यकीन नहीं हुआ था। और तब आर्यन को अपने दादा की बात याद आई। तब उसने जानकारी को अध्ययन किया और तब उसे पता चला कि जो जानकारी उसे मिली, वो कुछ प्राचीन इलाज के बारे में है जो आज लुप्त हो गए हैं और इतना ही नहीं, इसमें प्राचीन योद्धाओं की तरह शक्ति पाने के तरीके भी थे। पहले तो आर्यन को इन सब बातों पर यकीन ही नहीं हो रहा था, उसे लग रहा था कि ये उसकी गलतफहमी है। पर जैसे जैसे वो उस जानकारी को अच्छे से पढ़ने लगा, तब उसे लगाने लगा, ये उसकी गलतफहमी नहीं है, बल्कि ये सच है। इन सब चीज़ों की वजह से आर्यन को अपने आप पर आत्मविश्वास भी आने लग गया था कि इस जानकारी की मदद से वो अपनी ज़िंदगी बदल सकता है। हालाँकि अगले ही पल उसके सारे सपने चूर चूर हो गए, जब भूख की वजह से उसके पेट में चूहे कूदने लगे। और फिर उसने सोचा, अमीर तो बाद में बनूँगा, पर अभी मैंने कुछ नहीं खाया तो भूख से मर जाऊँगा। और जब उसने अपनी जेब में पैसे देखे तो बस एक पचास का नोट ही था। आर्यन के अकाउंट में भी बस हज़ार रुपये ही पड़े हैं। आर्यन फिर अपने हाथ में पचास रुपये देखता है और फिर अपना सिर हिलाते हुए पास की एक दुकान पर जाता है। भाई रश का पैकेट देना, आर्यन ने दुकानदार से कहा। दुकानदार का मालिक लगभग साठ पैंसठ उम्र का आदमी था। दुकानदार एक रस का पैकेट निकालते हुए बोलता है, तीस रुपए।
आर्यन डांग रह गया और दुकानदार से फिर कंफर्म किया, क्या कहा आपने? तीस रुपए? हाँ, तीस रुपए। आर्यन फिर कंफर्म किया, क्या कहा आपने तीस रुपए? हाँ, तीस रुपए। आर्यन फिर से उसके हाथ में पचास के नोट को देखता है और फिर दुकानदार से फिर ज़्यादा बहस न करते हुए आर्यन उसे पैसे दे ही देता है और उसे खुले पैसे लेकर घर चला आता है। रास्ते में उसने एक दस वाली दूध की थैली ले ली थी और घर आकर चाय बनाकर रूस हमें मिलाकर खाता है और भीड़ लाते ही सोचते हैं, बस दस रुपए ही बचे हैं, इतनी महँगाई में ऐसे कैसे चलेगा? मुझे कुछ पैसा कमाना होगा और अपनी ज़िंदगी भी बदलनी होगी। हॉस्पिटल में एडमिट होने से पहले वो जोमैटो में डिलीवरी बॉय का काम करता था। उसने सोचा, क्या हॉस्पिटल एक महीने बिताने के बाद जोमैटो वालों ने क्या मुझे निकाल दिया होगा? रश खाते हुए उसने अपनी जेब एक कीपैड वाला फ़ोन निकाला और उसने रोहन अंकल को फ़ोन कर दिया। वैसे तो रोहन उसके मैनेजर जोमैटो में थे, पर आर्यन उन्हें अंकल ही बोलते थे या उन्हें भी कभी बुरा नहीं लगता था। आर्यन के उन्हें आर्यन के अंकल कहने से। फ़ोन पिक करते ही आर्या, तू ठीक तो है ना? रोहन अंकल बोलते हैं। और तुम हॉस्पिटल से कब निकले? हाँ रोहन अंकल, मैं ठीक हूँ। आप फ़िक्र मत करिए, आर्यन ने रोहन अंकल को कहा। चलो अच्छा है कि तुम ठीक हो, वरना मैं तो बहुत तनाव में आ गया था। पता नहीं तुम्हारी हालत कैसी होगी। और हाँ आर्यन, तुम टेंशन मत लेना यहाँ। मैंने तुम्हारी मेडिकल लीव डाल दी थी तो तुम्हारी नौकरी अभी भी बची हुई है, और कोई जल्दीबाजी नहीं है। अगर तुम चाहते हो तो दो चार दिन और छुट्टी ले सकते हो और घर पर आराम कर सकते हो। रोहन अंकल मुझे बोला। रोहन अंकल की बात सुनकर आर्यन एक राहत की सांस लेता है और उन्हें धन्यवाद बोलता है। रोहन अंकल एक भले और ईमानदार आदमी है, एल, वो हमेशा आर्यन की मदद करता है। मैं ठीक हूँ रोहन अंकल, मैं कल गाँव से निकल जाऊँगा वहाँ आने के लिए और वहाँ आकर जल्दी से मैं काम पर आता हूँ, आर्यन ने कहा। एक बार, यस पच लो, तुम्हें कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तुम चाहो तो ओह, कुछ या दिन आराम कर सकते हो, रोहन अंकल बोले। नहीं अंकल, मैं ठीक हूँ और कल आ रहा हूँ। ठीक है बेटा, चलो, फिर कल मिलते हैं। इतना कहने के बाद रोहन अंकल का फ़ोन कट गया। आर्यन फिर अपने घर से बाहर आकर अपने गाँव को में घूमता है। गोगरी एक हरा भरा गाँव है, जहाँ कई बगीचे हैं और ये खगड़िया जिला में है।